Hello everyone, thanks for the wonderful response of Super 25 batch. अभी हम लोगों ने जस्ट कुछ दिनों पहले सुपर 25 ख़त्म किया और उसके इतने अच्छे रिस्पॉन्स के बाद अब हम लोग रेगुलर 45 बैच शुरू कर रहे हैं। आप लोगों के मन में थोड़े से डाउट्स भी होंगे कि सर ये सुपर 25 में भी पूरा कोर्स कवर्ड है और अब आप regular full course in depth batch शुरू कर रहे हैं 45 लेक्चर्स का, उसमें भी पूरा कोर्स कवर्ड है। यस, मैं आपको बता दूं कि दोनों कोर्स को same regular book, regular question bank और एमसीक्यू बुक के साथ पढ़ाया जाता है। मतलब जो नोट्स मिलते हैं, मटेरियल मिलता है, वो बिल्कुल सेम है। तो सर ये जो नई बैच आप शुरू कर रहे हैं सिक्सटीन ऑफ फेब से, उसमें क्या अलग रहने वाला है? लिसन गाइज, सुपर 25 में एक्सप्लेनेशन टू the point होता है, स्पीड ज़्यादा होती है पढ़ाने की, रिपीटेशन कम होते हैं, नहीं जैसे होते, कम होते हैं, और जो लाइन बाय लाइन रीड करना होता है कि भाई एक एक लाइन पढ़ना, वो नहीं होता है। ठीक है, तो कट टू कट चलता है। तो जो बच्चों के पास में समय बहुत कम रह जाता है उनके लिए सुपर 25 is really good. जो बच्चे थोड़ी प्लानिंग से चल रहे हैं उनके पास में अच्छा समय, मतलब क्लास के लिए समय दिया हुआ है, अलोकेटेड है, वो रेगुलर 45 के लिए उन्होंने जाना चाहिए। यहाँ पे बैकग्राउंड एक्सप्लेनेशन ज़्यादा होता है, आपके स्पीड रीजनेबल होती है, फिर इसमें रिपीटेशन ज़्यादा होते हैं, लाइन बाय लाइन रीड किया जाता है। दोनों में कोर्स बिल्कुल वैसा ही है, लेकिन यहाँ पे डेफिनेटली समय ज़्यादा है हमारे पास में, समय ज़्यादा है तो चीज़ें भी ज़्यादा करने को मिलती है। इसमें क्वेश्चन आंसर का डिस्कशन ज़्यादा होता है, एमसीक्यू का डिस्कशन होता है, जो हम सुपर 25 में नहीं कर पाते। अब अलग-अलग बच्चे हैं, लोगों के अलग-अलग प्रेफरेंसेस है, तो जिसका जो प्रेफरेंस है उसके हिसाब से वो एनरोल कर सकते हैं। अब इस वीडियो में मैं आपको जो हमारी सिक्सटीन ऑफ फेब से जो बैच शुरू हो रही है उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। Let's see one by one, एक एक करके हम लोग चीज़ों को देखते हैं। ये फुल कोर्स बैच है, yes it's a complete full course batch, पूरा का पूरा कोर्स इसमें कवर होगा आपका। हम लोग इसमें पूरा बैकग्राउंड डिस्कस करेंगे, डिटेल एक्सप्लेनेशन होगा, एग्जाम्पल्स होंगे, लाइन बाय लाइन रीडिंग होगी और एडिक्वेट नंबर ऑफ रिपीटेशंस भी होंगे। There be adequate repetitions also, correct.
लेक्चर्स की अगर हम बात करते हैं तो 45 लेक्चर्स होंगे, जो हो सकता है, हो सकता है दो ठीक है, दो तीन लेक्चर आगे पीछे हो, तीन घंटे के आसपास के लेक्चर रहेंगे। It will be morning 6:30 A M. सुबह के समय हमारा दिमाग फ्रेश होता है, पढ़ने का बेस्ट समय होता है। मेरी पर्सनल एनर्जी लेवल्स बहुत हाई रहती है सुबह के समय, तो बहुत मज़ा आएगा वहाँ पे उस समय पढ़ते वक्त। और इसी बहाने बच्चों का जल्दी उठना भी हो जाएगा। साढ़े छः से दस का टाइम दिया है, लेकिन इसमें ब्रेक भी और डाउट सेशन, ब्रेक और डाउट सेशन दोनों रहेंगे, इसलिए साढ़े तीन घंटे आपको दिख रहा है। और हो सकता है दस का सवा दस भी हो, कभी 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 दस का सवा दस कोई टॉपिक चल रहा है, ठीक है, और वो ख़त्म ही होने वाला है बस, और दस मिनट चाहिए, तो हो सकता है, मैं पहले ही आपको बता दूं, किसी का मिस होता है तो चिंता करने की बात नहीं। बैकअप के बारे में हम आगे बोलने वाले हैं। बैकअप लेक्चर्स, बैकअप हर रोज शाम को छः बजे तक, छः बजे तक जनरली बैकअप, क्योंकि इसमें प्रोसेसिंग करने में समय लगता है, ठीक है, उसको एडिट करना होता है, उसको कंप्रेस करना होता है, इन सबको समय लगता है। जितने घंटे का लेक्चर होता है उतना घंटे प्रोसेसिंग, उतना उससे थोड़ा कम फिर कंप्रेशन में लगता है। तो शाम को छः बजे तक जनरली छः बजे उसके पहले बैकअप रेडी हो जाता है, अपलोड हो जाता है। तो जो बच्चे अगर सुबह नहीं देख पाए, कभी सुबह लेक्चर नहीं देख पाए, तो आप बैकअप लेक्चर देख लीजिए, करेक्ट, या फिर किसी किसी भी रीजन से मिस हो जाए तो बैकअप लेक्चर आपके पास हमेशा अवेलेबल रहेंगे। बैकअप छः महीने के लिए वैलिड रहेगा, जब से बैच शुरू हो रही है तब से आपका एक्टिवेशन हो जाएगा। It will be valid for six months, one point five views इसमें आपको मिलेंगे। तो वैसे लाइव वालों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, आपको एक पूरा व्यू तो आप लोगों को लाइव लेक्चर में मिल गया और फिर 1.5 व्यू एक्स्ट्रा आप लोगों को बैकअप में मिल रहा है, जबकि we are not charging anything, anything extra और more for that. Coloured books रहेंगी आपकी, बुक्स बताऊंगा मैं आपको अभी। There be coloured books, दो वॉल्यूम में आपके भास्कर रेगुलर नोट्स होंगे, दो वॉल्यूम में आपकी परम क्वेश्चन बैंक होगी, और फिर इसके साथ आपको एमसीक्यू बुक। तो इन टोटल आपको पांच किताबें मिलेगी। You will be getting five, you will be getting five books, ठीक है। देखिए मैं आपको बता दूं कि किताबें कैसी होगी। जैसे ऐसे ही है, एक, एक, एक ऐसे 250 है, ऐसे 250 आपको नजर आ रहा है, उसके नोट्स है ये। तो आप देखेंगे तो कलरफुल नोट्स है, इसमें आपके टैबुलर फॉर्मेट को यूज किया गया है और स्टैंडर्ड इंडेंटिंग है, सब जगह आपको दिखेगा एक जैसी इंडेंटिंग। ये बहुत छोटी-छोटी बातें हैं, लेकिन नोट्स को और पढ़ने के एक्सपीरियंस को ये बहुत ज़्यादा इंप्रूव करते हैं। It will be coloured notes. आपके एग्जाम्पल्स ग्रीन कलर में होंगे, तो आपको जैसे ही ग्रीन कलर दिखेगा आपको समझ में आ जाएगा ये एग्जाम्पल है। हो सकता है ये एग्जाम्पल इंस्टीट्यूट ने दिए हो या फिर हमने दिए हुए। हमारे एग्जाम्पल अंडरस्टैंडिंग के लिए होते हैं, एग्जाम में लिखना ज़रूरी नहीं होता और पढ़ के समझ में आ जाता है किसका एग्जाम्पल। बहुत शॉर्ट में तो हमारा एग्जाम्पल होता है। इस बार अगर आपने नहीं देखा होगा, हमने सुपर लिंकिंग, ठीक है, नोट्स में, नोट्स में लिखा रहेगा हर टॉपिक के बाजू में कि भाई अगर इसका question C N O twenty one point zero zero, मतलब ये क्वेश्चन बैंक का क्वेश्चन नंबर है कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे ये क्वेश्चन पूछा गया था। हमने पूरी क्वेश्चन बैंक, पूरी each and every question, each and every question को हम लोगों ने लिंक किया हुआ है। We have linked it with our notes and each and every MCQ from ICAI, ICAI से जो हमको एमसीक्यू मिल रहा है उसको भी हम लोगों ने लिंक किया हुआ है, ठीक है। नोट्स में आपको समरी मिलेगी, जहां पर भी ब्लू कलर नजर आए इसका मतलब समरी है, इसको हम लोग की टू रिमेंबर बोलते हैं। शॉर्ट में समरी आपको मिलेगी। कभी-कभी समरी के अलावा आपको चार्ट्स मिलेंगे, जहां पे ऐसा लगता है चार्ट ज्यादा सूटेबल है वहां पे आपको चार्ट्स मिलेंगे, कलरफुल चार्ट्स रहेंगे। शॉर्टकट्स पिंक कलर, जितने भी शॉर्टकट्स है वो पिंक कलर में दिए जाएंगे। ये वापस सी एन नंबर कि भाई इस पॉइंट के ऊपर ये क्वेश्चन आ चुका है, उसका शॉर्टकट देखिए। एमसीक्यू, एमसीक्यू नंबर भी कि भाई इस पॉइंट पे ये एमसीक्यू है। आईएनसीएस मतलब integrated case studies, integrated case study number 8 का एमसीक्यू नंबर 4, ठीक है, वो इस पॉइंट के ऊपर है, ये आपको समझ में आएगा। तो ये मैंने आपको नोट्स बनाए। इसके अलावा नोट्स में जहां पर भी ब्राउन कलर है, ब्राउन कलर मतलब ये recent addition, recent change addition modification है हमारे नोट्स में। हो सकता है मॉड्यूल के वजह से, हो सकता है स्टैट्यूटरी अमेंडमेंट की वजह से, किसी भी रीजन से ये चीज हो सकती है। हमारी क्वेश्चन बैंक, जैसे ऐसे 250 देखा उसके क्वेश्चन बैंक, हर क्वेश्चन को एक यूनिक नंबर दिया हुआ है, जैसे यहाँ पे C N O twenty one point triple zero, हर क्वेश्चन का हेडिंग है आपको, ताकि देखते ही समझ जाए किस पॉइंट के ऊपर फोकस करता है। हर क्वेश्चन का सोर्स है कि ये पर्टिकुलर क्वेश्चन मई नवंबर जीरो फोर एग्जाम्स में था, नवंबर 14 एग्जाम्स में था, प्रैक्टिस मैनुअल 2017 में था, स्टडी मटेरियल 20 में था, एंड सो ऑन। ठीक है, ये भी आप लोगों को मिलेगा। क्वेश्चन बैंक में भी ब्लू कलर में समरी इंक्लूड की गई है। Blue colour is for summary. देखिए ये ऐसी आपको क्वेश्चन बैंक मिलेगी, इसके भी दो वॉल्यूम होंगे और आपको फिर एमसीक्यू बुक, पूरी एमसीक्यूज सीए इंस्टीट्यूट ने आज तक जितने भी एमसीक्यूज इश्यू किए, पहले सैंपल एमसीक्यूज, फिर एमटीपीज, फिर आरटीपीज, सारे हमने इंक्लूड कर लिया और उसको चैप्टर वाइज डिवाइड कर लिया। ठीक है, जैसे 250.1 आपको दिख रहा है, इसको यूनिक है। यूनिक मतलब ये पर्टिकुलर एमसीक्यू है तो उस स्टैंडर्ड से रिलेटेड, उस टॉपिक से रिलेटेड, लेकिन कोई एग्जैक्ट वैसा पॉइंट नहीं है, जनरल है, जनरल है कुछ और, एग्जैक्ट ऐसा का ऐसा पॉइंट, एग्जैक्ट ऐसा का ऐसा पॉइंट आपको नोट्स में नहीं मिलेगा। हाँ, हमने डिस्कस किया होगा लेकिन नोट्स में एग्जैक्टली नहीं मिलेगा। उसको हमने यूनिक नाम दिया है ताकि यूनिक एमसीक्यूज और क्वेश्चंस को आप अच्छे से पढ़ ले, उस पर ज़्यादा ध्यान दें। ऐसे क्वेश्चन जो एग्जैक्टली वो कोई पॉइंट पे नहीं है उस पर ज़्यादा ध्यान देना होता बच्चों को, तो हमने उसको यूनिक मार्क करके रखा है। ये हम लोगों ने हमारे एमसीक्यू बुक में भी किया है और ये हम लोगों ने हमारे क्वेश्चन बैंक में भी किया हुआ है, करेक्ट। तो I hope किताबें, ठीक है, किताबों को आप है नो, किताबें बड़ी प्यारी है, बहुत मजा आएगा आप लोगों को पढ़ने में। इसमें ये सेम किताबें हम सुपर 25 के साथ भी दे रहे हैं, ठीक है। Daily audio revision, audit voluminous subject है, वॉल्यूमनस सब्जेक्ट है, उसको समझना एक चीज़ होती है, फिर उसको याद रखने का तरीका और उसके टच में रहना और एक चीज़ होती है। तो इसलिए रोज रात को, रोज शाम को 7 बजे तक आप लोगों को ऑडियो रिवीजन मिलेगी। सुपर 25 में भी हम लोगों ने अभी ऐसे ही किया था, जिस फॉर्मेट में जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, इलेक्ट्रॉनिक इंफ्रास्ट्रक्चर, वो पूरा अभी सुपर 25 बैच खत्म की बिल्कुल वैसा ही है पूरा का पूरा। वहाँ पे I was बीच में कुछ प्रॉब्लम था तो मैंने 25 में से 15 लेक्चर के ऑडियो दिए, 10 लेक्चर के ऑडियो बाकी वो दे दूंगा मैं अभी। यहाँ पर पूरे आपको हर लेक्चर का, हर लेक्चर का आपको ऑडियो मिलेगा और पूरे लेक्चर का एक ऑडियो रहता है। और ऐसे में आप देखेंगे कि अराउंड 15 आवर्स, 15 घंटे में आपका पूरा ऑडिट, 15 घंटे में आपका पूरा का पूरा ऑडिट कवर हो जाएगा। तो आपको कोई चिंता ही नहीं है रिवीजन की, आपको दूर दूर तक चिंता नहीं है। ये ऑडियो रिवीजन्स आपको पूरी मदद करेंगे। और ये जो रिवीजन है ये किसी एक टॉपिक का नहीं है, इसमें पूरी बुक कवर्ड है, complete book will be covered here.
Live chat and doubt clearing, आप, हम लोग एक सेशन लेते हैं पढ़ाने का, उसके बाद में आपके पास में समय होता है, आप मुझसे लाइव चैट डाउट पूछ सके, उसके लिए सेपरेट ऐप प्रोवाइड कर रहे हैं। सेपरेट ऐप आपको प्रोवाइड किया जाएगा जिस पे आप चैटिंग कर सकते हो। ये लैपटॉप में भी आप ओपन कर सकते हो और ये मोबाइल में भी आप ओपन कर सकते हो। ऑडियो यहाँ पर अपलोड किए जाएँगे, कोई एक्स्ट्रा पीडीएफ मुझे आपके साथ में शेयर करना है तो वो भी यहाँ पे शेयर किया जाएगा। एंड एज I said, ये हम लोग पिछले एक साल से ये पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर यूज कर रहे हैं, ठीक है। आपको जो लेक्चर्स व्यू करने हैं वो लेक्चर्स व्यू करने की फैसिलिटी आपका दोनों के, आप लैपटॉप पे भी उसको व्यू कर सकते हैं और आप मोबाइल पे भी आप उसको व्यू कर सकते हैं, दोनों जगह आपके पास फैसिलिटी होगी। इसमें अमेंडमेंट्स इंक्लूड है क्या, ये बच्चों का सवाल होता है। ऑफकोर्स सीए इंस्टीट्यूट ने जो चेंजेस लाए हैं वो पूरे इसमें इंक्लूड है, जितने भी मई 21 के अमेंडमेंट से पूरे इंक्लूड है, कारो 2020 इंक्लूड है, कंपनी अमेंडमेंट एक्ट 2020 इंक्लूड है, फॉर्म थ्री सी डी के चेंजेस है, ऑल अदर रेलेवेंट सारे के सारे आ गए। नवंबर 21 के लिए कोई खास चेंजेस ऐसे नजर नहीं आते हमको, ठीक है। नवंबर 20 या फिर मई 22 जिसके लिए जो चेंजेस आगे थोड़े बहुत आएँगे वो हमारे यूट्यूब चैनल और Telegram channel, audit Guru Telegram channel है, वहाँ पर आपको मिल जाएँगे, you will get it there. तो कोई आपको चिंता की जरूरत नहीं है। We smart का चैनल है, वहाँ पर भी आपको ये, वहाँ पर भी आपको ये रेगुलर आपके अमेंडमेंट्स जो है वो मिल जाएँगे। That's not a big thing. मई जून में जो एग्जाम उन्होंने 21, वो बच्चे इस बैच को कर सकते हैं। ऐसा एक्सपेक्टेड है कि around, uh, around fifteenth of April, fifteenth of April ये बैच हमारी खत्म होगी। तो अगर एग्जाम जून में हो रही है तो डेढ़ महीने का, डेढ़ महीने का समय बच्चे के पास रहेगा क्लास खत्म होने के बाद में अपनी सेल्फ स्टडी करके एग्जाम के लिए अपेयर करने के लिए। अगर एग्जाम रेगुलर मई में हो रही है जिसके चांसेस थोड़े से कम है, थोड़े कम है, ठीक है, तो फिर, फिर ऐसे केस में आ, आप लोगों को अगर मई में होता है तो फिर 15 दिन का ही समय बचता है, 15 डेज का समय बचता है। तो मई जून वाले अगर कोई है तो मैं बोलूँगा अगर आपको सुपर 25 बैच है वो ज़्यादा कंफर्टेबल है, रिसेंटली रिकॉर्डेड है, आपने वो पढ़ना चाहिए किसी को, लेकिन फिर भी in depth line by line पढ़ना है, ठीक है, तो फिर ये पर्टिकुलर बैच के लिए आप जा सकते हैं। नवंबर 21 के स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल है, मई 22 के लिए भी ये एप्लीकेबल है।
आप audit Guru dot in website से इसके लिए एनरोल कर सकते हैं। एक बार बैच खत्म हो जाती है तो वी स्मार्ट के साइट से और ऑडिट गुरु डॉट इन से, ये दोनों जगह से आप इसके लिए एनरोल कर सकते हैं। लाइव बैच का मैनेजमेंट अलग करना होता है, इसलिए इनिशियली सिर्फ ऑडिट गुरु डॉट इन से हम लोग इसको रजिस्टर करवाते हैं। उसके बाद ठीक है वी स्मार्ट पे भी अवेलेबल रहेगा, ऑडिट गुरु पे भी अवेलेबल रहेगा। कहीं से भी आप परचेस करते हो कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं जाता। So guys I am super excited for this batch, बहुत मजा आने वाला है। पूरा अमेंडेड हम लोग पढ़ने वाले, इन डेप्थ हम लोग जाने वाले, बहुत सारे डिस्कशंस हम लोग करने वाले हैं, बहुत सारे चार्ट्स हम लोग यूज करने वाले, शॉर्टकट्स हम लोग यूज करने वाले हैं। तो वहां पे मिलते हैं and it will be lot of fun. Bye bye everyone.